हेलो my dear students, मैं हूं मीनू श्रीवास्तव और आज हम डिस्कस करेंगे टाइप टू हाइपरसेंसिटिविटी की। अभी तक हम बात कर चुके हैं टाइप वन हाइपरसेंसिटिविटी की और हाइपरसेंसिटिविटी का एक जनरल इंट्रोडक्शन भी इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको दिया था, ठीक है। टाइप वन हाइपरसेंसिटिविटी जिसमें हमने उसको एक और नाम दिया था, that is the anaphylactic reaction. और यहाँ पर अब जब हम टाइप टू पढ़ेंगे तो टाइप टू हाइपरसेंसिटिविटी का जो नाम है that is cytotoxic reaction, ठीक है। इसके नाम को आप समझिए, ये, ये क्या कह रहा है, साइटोटॉक्सिक रिएक्शन, यानी कि सेल में, सेल के लिए ही कहीं ना कहीं टॉक्सिसिटी जनरेट होती है due to attachment of antibodies, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो जाता है कि किस तरीके से ये रिएक्शन प्रोसीड होती है वो हम देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा इसका जनरल इंट्रोडक्शन कि यहाँ पर जो साइटोटॉक्सिक रिएक्शन है यानी कि टाइप टू हाइपरसेंसिटिविटी है, इसको जो, इसके अंदर जो एंटीबॉडीज या जो इम्यूनोग्लोबुलिन्स इन्वॉल्व होते हैं वो होते हैं मेनली आईजीजी, ठीक है। लेकिन आईजीजी के अलावा sometimes it is mediated also by IgM antibody, यानी कि आईजीजी एंटीबॉडीज इसमें मेनली इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन कई बार रिएक्शन आईजीएम एंटीबॉडीज के थ्रू भी मीडिएटेड होती है, ठीक है। इसको होने में लगने वाला जो टाइम है करीबन पाँच से बारह घंटे, ठीक है। और टाइप वन हाइपरसेंसिटिविटी में याद करिए उसमें कौन सी एंटीबॉडीज या कौन सी इम्यूनोग्लोबुलिन्स इन्वॉल्व थी, आईजीई टाइप की, ठीक है। और यहाँ पर जो है उसको होने में करीबन कुछ मिनट का टाइम लगा था, ठीक है। अब जो है उसमें हमने करीबन ये बोला था कि दो से तीस मिनट का टाइम लगा था शायद, एक बार और मैं देख कंफर्म कर लेती हूँ उसमें, है ना, हाँ ठीक है, तीस मिनट से कम का समय लगा था उसमें, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो है इसके अलावा यहाँ पर जो और दूसरी सेल्स इन्वॉल्व होती हैं वो कौन सी है, मैक्रोफेजेस हैं, नेचुरल किलर सेल्स हैं, न्यूट्रोफिल्स हैं और इओसिनोफिल हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो आपकी जो टाइप टू हाइपरसेंसिटिविटी है इसके अंदर एंटीबॉडीज जब एंटीजेनिक सेल पे बाइंड होते हैं, यानी कोई ऐसी सेल जिसके ऊपर या सरफेस एंटीजन लगे हुए हैं, तो जब उससे एंटीबॉडीज बाइंड होती हैं तो क्या हो जाता है कि वो सेल सरफेस को आ, मतलब कि उसी सेल को खाने के लिए कुछ मीडिएटर्स या कुछ सिग्नलिंग प्रोवाइड करती है, ठीक है। और किसके थ्रू करती है, समझ में आप, आपको मेरी बात कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ कि जब एंटीजन सॉरी जब एंटीबॉडीज एंटीजेनिक सेल पे, सपोज that ये एंटीजेनिक सेल है, यानी कि कोई ऐसी सेल है जिसके सरफेस पे एंटीजन लगे हुए हैं, अब जब इससे कोई एंटीबॉडी बाइंड होगा, सपोज that ये उससे एंटीबॉडी बाइंड हो गया, अब ये जब एंटीबॉडी बाइंड हो गया तो क्या होगा कि एंटीबॉडी बाइंड होने के बाद इसमें अब इस एंटीबॉडी से कुछ इस तरीके के मीडिएटर्स रिलीज होंगे ये सॉरी ये एंटीबॉडी कुछ स्पेसिफिक सेल्स को कॉल करेगी, ठीक है, जैसे इसने जो है मैक्रोफेजेस को कॉल किया, ठीक है। अब ये मैक्रोफेजेस इस तरीके का केमिकल रिलीज करेंगे जिससे इसी सेल को किल कर दिया जाए या इसी सेल को डैमेज कर दिया जाए। समझ में आ रही बात कि जब कोई सेल एंटीजन क्रिएट एंटीजन रखती है तो एंटीबॉडीज जब उससे बाइंड होंगे then they will call some specific cell और उसके बाद कुछ ऐसे मीडिएटर्स रिलीज किए जाते हैं जिसकी वजह से वो जो एंटीजेनिक सेल है उसी को किल करने की सिग्नलिंग प्रोवाइड किया जाता है। समझ में आ गया? अब ये सिग्नलिंग किस तरीके से दिया जाता है? या तो फैगोसाइटोसिस ऑफ द सेल, यानी कि सेल को या तो किल, मतलब फैगोसाइटोसिस प्रोसेस है, मतलब उसको सूडोपोडिया बना के जो है उसको इनगल्फ कर लिया जाता है, या उसमें नेचुरल किलर सेल्स बाइंड होती हैं और उस सेल के लिए साइटोटॉक्सिसिटी प्रोवाइड करती हैं, यानी कि उसमें कहीं ना कहीं उसको कहीं ना कहीं लाइसिस प्रोड्यूस करती है, यानी कि उसको जो है गला देती है, डैमेज कर देती है, या उसको लाइसिस करती है through the activation of complement system. यहाँ पर एक और चीज है कि जो कॉम्प्लीमेंट सिस्टम्स होते हैं वो स्पेसिफिक सीरम प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। और जब यहाँ पर इस तरीके का एंटीजेनिक अटैचमेंट होता है एंटीबॉडी से, तो कई बार रिएक्शन में कॉम्प्लीमेंट सिस्टम्स को एक्टिवेट किया जाता है, और जब ये कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट होते हैं तो भी वो सेल डैमेज प्रोड्यूस करते हैं। समझ में आ रहा है आपको कि सेल डैमेज यानी पहले एंटीजन से, एंटीजेनिक सेल से एंटीबॉडी बाइंड होंगे, एंटीबॉडी स्पेसिफिक सेल को बुलाएँगे और स्पेसिफिक सेल इन तीन में से किसी भी एक प्रोसेस के थ्रू सेल को, एंटीजेनिक सेल को डैमेज करेगी। समझ में आ गया? आई थिंक अब तो आपको समझ में आया होगा। अब जैसे यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है जैसे आरबीसी का, ठीक है, जैसे आरबीसी का, आरबीसी के सरफेस पे एंटीजेंस होते हैं, ठीक है, आरबीसी के सरफेस पे एंटीजेंस होते हैं, हमें मालूम है, उसमें जो है आरएच एंटीजेंस होते हैं, इसके अलावा ब्लड ग्रुप एंटीजेंस होते हैं, ठीक है। और याद करिए major histocompatible complex, major histocompatible complex में अगर आपने वो लेक्चर सुना हो तो उसमें मैंने क्या कहा था कि आरबीसी पे एमएचसी वाले एंटीजन नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि आरबीसी जो है वो ब्लड ग्रुप के एंटीजन कैरी करता है। समझ में आ गया? अब देखिए यहाँ पर, खैर वो तो मैंने एक बार आपको रिमाइंडर याद करवाने के पर्पज से बात बोली थी, उसका अभी यहाँ कोई वो नहीं है। अब आरबीसी के सरफेस पे ये जो ब्लड ग्रुप एंटीजन्स होते हैं, सपोज दैट कि इन्होंने आईजीजी एंटीबॉडी को कॉल किया, ठीक है। अब यहाँ पर आईजीजी एंटीबॉडीज से बाइंड होंगे, आईजी एंटीबॉडीज जब बाइंड होंगे then they will call the natural killer cell और some another type of the immune cell, ठीक है। जब नेचुरल किलर सेल इस आरबीसी एंटीजेनिक और आईजीजी कॉम्प्लेक्स पर बाइंड होती है, ठीक है, तो they will release some certain kind of either complement और इंटरफेरोन्स और एनी अदर सब्सटेंसेस, ठीक है, कुछ ऐसे उसने सब्सटेंसेस रिलीज किए।
जिसकी वजह से क्या होगा कि अब they give signal to lysis the target cell और एंटीजेनिक सेल, यानी कि नेचुरल किलर सेल जब इस पूरे इससे कॉम्प्लेक्स से बाइंड होगी तो नेचुरल किलर सेल इस तरीके के केमिकल रिलीज करेगी जिससे ये नेचुरल किलर सेल इस आरबीसी को ही किल करने लगेगी, ठीक है। यानी आरबीसी को ही खत्म करने के लिए जो है वो इस तरीके के सिग्नल या इस तरीके का प्रोसेस प्रोसीड करेगी, ठीक है। इसमें जो अच्छा एक एग्जाम्पल बनता है इस तरीके की एंटी जो है हाइपर सेंसिटिविटी में, इसका एग्जाम्पल है that is blood group. Blood group जो एंटीजन है वो इस तरीके का जो है एग्जाम्पल बनता है, ठीक है। सबसे पहले देखिए इसके अंदर कि अगर हम बात करें कि ह्यूमन बॉडी के अंदर जो ब्लड ग्रुप है वो उसके अंदर वैसे तो बहुत तरह के एंटीजन्स होते हैं आरबीसीज पे, लेकिन हम मेनली इस तरीके का एंटीजन अभी हम पढ़ने वाले हैं। जैसे ए बी ब्लड ग्रुप है उसके सरफेस पे एंटीजन होते हैं ए और बी। ए ब्लड ग्रुप है उसके सरफेस पे ए एंटीजन और बी पे बी एंटीजन, ओ पे कोई एंटीजन नहीं होता, neither A and nor B, ठीक है। अब यहाँ पर जो एंटीबॉडीज होते हैं, एंटीबॉडीज जो ए बी ब्लड ग्रुप है उसके ऊपर कोई भी एंटीबॉडीज नहीं होते, neither anti A nor anti B. मैंने यहाँ लिखा है neither anti A nor anti B, ठीक है। अब यहाँ पर जो आपका ए ब्लड ग्रुप है उसके अंदर एंटी बी एंटीबॉडीज होंगे, ये ध्यान रखिएगा। जो ब्लड ग्रुप है उसके अपोजिट का एंटीबॉडी होगा, सेम क्यों नहीं होगा? क्योंकि अगर यहाँ एंटी ए होता तो वो कोलैप्स कर जाता, एंटी ए एंटीबॉडी और ए एंटीजन आपस में रिएक्ट करता और क्लम्पिंग हो जाती। सेम यहाँ पर बी का है कि एंटी ए एंटीबॉडीज होंगी बी ब्लड ग्रुप में, ठीक है। ओ ब्लड ग्रुप में दो तरीके की, यानी दोनों ही तरीके की एंटीबॉडीज होते हैं, anti A and anti B, ठीक है। अब इसको मैं आपको समझाती हूँ कि ऐसे होता क्या है कि इसको क्यों जो है सेल को साइटोटॉक्सिक रिएक्शन में लिखा गया है। सपोज that ये आपको अगर नहीं पता है तो जो ए बी ब्लड ग्रुप होता है that is the universal acceptor, यानी कि ए बी ब्लड ग्रुप सभी तरीके का ब्लड ले सकता है। बी ब्लड ग्रुप केवल, इसको मैं यहाँ लिख देती हूँ किस किस को एक्सेप्ट कर सकते हैं ये, जैसे ए बी सभी तरीके का ब्लड एक्सेप्ट कर सकता है, ए ए ब्लड ग्रुप को ले सकता है और ओ ब्लड ग्रुप को, बी जो है बी ब्लड ग्रुप को ले सकता है और ओ ब्लड ग्रुप को, और ओ जो है केवल और केवल ओ ब्लड ग्रुप को ले सकता है। अब सपोज that <clears throat> हुआ क्या, इसकी मैकेनिज्म आप समझिए कि जैसे अगर सपोज that कोई ए ब्लड ग्रुप वाला पर्सन है, ए ब्लड ग्रुप वाला पर्सन है, ठीक है। अब इसके पास कौन सी एंटीबॉडीज होंगी, ये आपकी एंटी बी और यहाँ पर ए एंटीजन होगा, ठीक है। अब इस ए ब्लड ग्रुप वाले को सपोज दैट कि अगर बी ब्लड ग्रुप वाला ब्लड चढ़ा दिया जाए, देखिए मैं बी ब्लड ग्रुप वाले को ब्लू कलर से बना रही हूँ, ठीक है ना। एक मिनट, ये पेन थोड़ा सा गड़बड़ है, चलिए कोई बात नहीं, है ना। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि ये अगर suppose that B blood A blood group वाले को बी ब्लड ग्रुप वाले का ब्लड चढ़ा दिया गया है, ठीक है, तो इसके पास कौन सी थी, बी ब्लड ग्रुप वाले के पास कौन कौन से थे, एंटी बी ब्लड ग्रुप वाले के पास कौन सी एंटीबॉडीज थी, एंटी ए एंटीबॉडीज, और एंटीजन कौन सा था, ये तो एंटीजन है और ये एंटीबॉडीज है ना, और ये इसके पास एंटीजन कौन सा है, बी एंटीजन, ठीक है। तो क्या होगा कि जब यहाँ पर ए ब्लड ग्रुप वाले को B blood group suppose that चढ़ा दिया जाए, तो वहां पर क्या होगा कि ये जो ए एंटीजन है ये इस एंटी ए एंटीबॉडी से रिएक्ट कर जाएगा, ठीक है, और जैसे ये रिएक्ट करेगा क्लम्प्स बन जाएंगे। और सेम यहाँ पर जो एंटी बी एंटीबॉडीज है वो इस बी एंटीजन से रिएक्ट करेगा और क्लम्प्स बन जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि ये देखिए इसके अंदर हुआ क्या है कि जो एंटीजेनिक सेल है, यानी कि जो आरबीसीज हैं, एंटीजेनिक सेल इस एंटीबॉडी से रिएक्ट कर गई, इस एंटीबॉडी से रिएक्ट कर गई एंटीजेनिक सेल, आरबीसीज के सरफेस पे एंटीजन है, ठीक है। ये एंटीजन कहाँ होगा, ए एंटीजन में ए बाहर लगा देती हूँ, ए ए बाहर लगा देती हूँ, है ना, ए एंटीजन है तो बाहर ही होगा, ऐसे बी एंटीजन कहाँ होगा, बाहर होगा, है ना, ये बाहर होगा, ठीक है। तो जब ये ए एंटीजेनिक सरफेस वाली सेल है, ये क्या होगा कि ये इस एंटीबॉडी से रिएक्ट कर जाएगा, है ना, ए एंटी ए से रिएक्ट करेगा और ये एंटी बी और ये इस बी से रिएक्ट कर जाएगा, समझ रहे हैं आप मेरी बात। और उसके बाद जो है जब एंटीबॉडी और एंटीजन रिएक्शन कर लेगा, देन फिर क्या होगा कि they will call the macrophages और नेचुरल किलर सेल और एक्टिवेट द कॉम्प्लीमेंट सिस्टम, यानी कि क्या होगा कि वो जब एंटीजन और एंटीबॉडीज बाइंड होंगे तो फिर वो मैक्रोफेजेस, नेचुरल किलर सेल्स और अलग तरह के कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को एक्टिवेट करेंगे और फिर एंटीबॉडीज जो होंगी ना, जो एंटीजेनिक सेल है उसी को किल करने लग जाएगी, यानी कि जो आरबीसीज है वो खत्म होने लग जाएंगी, ए ब्लड ग्रुप वाली भी और बी ब्लड ग्रुप वाली भी, ठीक है। तो इसीलिए जो ट्रांसफ्यूजन होता है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है, उसमें खास तौर से ध्यान रखा जाता है इसी तरीके का कि जो ब्लड ग्रुप है उसमें जो है इन चीज़ों को ध्यान रखिए कि कौन सा ब्लड ग्रुप चढ़ रहा है। तो ये चीज़ आई थिंक आपको समझ में आई है कि जो है ब्लड ग्रुप के अंदर ब्लड ग्रुप कैसे साइटोटॉक्सिक रिएक्शन प्रोड्यूस करता है। इसी ब्लड ग्रुप में एक और एग्जाम्पल है दैट इज एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिसिस, ठीक है, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिसिस। फटाफट से आप इसका, अब ऐसा करिए आप इसका फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर मैं आपको एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिसिस का एग्जाम्पल समझा देती हूँ। जल्दी से खींच लीजिए फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट, जल्दी से बेटा खींच लिया आपने, ठीक है। चलो अब यहाँ पर एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिसिस जो है, अब यहाँ पर इसका मैं आपको पूरा क्लियर कर देती हूँ। देखिए यहाँ पर हमने कहा है एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिसिस क्या है कि एक और भाई ब्लड ग्रुप के अलावा एक और एंटीजन जिसका खास तौर से ध्यान रखा जाता है दैट इज आर एच एंटीजन, ठीक है, that is R H antigen. R H antigen जो है वो बहुत जो है उसको भी ध्यान रखना चाहिए जब भी जाके ब्लड ट्रांसफ्यूजन प्रॉपरली होता है, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं किसकी, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिसिस, फिटेलिसिस। एक बार मैं स्पेलिंग कंफर्म कर लेती हूँ, नहीं तो फिर फिटेलिस, फिटेल, एरिथ्रोब्लास्टोसिस, ब्लास्टोसिस और फिट, फिटेलिसिस की स्पेलिंग फिटेलिस, फिटेलिस है, sorry it's not fetalis, it's fetalis. वो मैं, मुझे बोलते बोलते वही ध्यान है, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिसिस, फिटेलिस है ये, ठीक है। अब इसके अंदर होता क्या है कि क्या है बेसिकली ये फिनोमेना। देखिए जब आर एच एंटीजन, इसमें हम किसकी इसकी किसकी स्टडी करेंगे, आर एच एंटीजन पे, और आर एच एंटीजन भी किस पे प्रेजेंट होता है, आरबीसी की सरफेस पे, ठीक है। तो देखिए सपोज दैट कोई मदर है, मदर आर एच नेगेटिव है, मदर कैसी है, आर एच नेगेटिव, और ये मदर को मैंने ऐसे बनाया आर एच नेगेटिव, ठीक है, और मदर जो है आ, मतलब जो आ, बच्चे का फादर जो है आर एच पॉजिटिव है, तो ये 50% चांस है कि जो फीटस है वो आर एच पॉजिटिव हो या आर एच नेगेटिव हो, दोनों तरीके के चांसेस बनते हैं। अब सपोज दैट कि जो बच्चा है दैट इज, यानी कि जो मदर के उम्र में है अभी, मैं इसको ब्लू कलर से बना देती हूँ, है ना, ये जो है ये हो गया आपका मे बी आर एच पॉजिटिव। अगर बच्चा आर एच पॉजिटिव है तो ठीक है, अगर बच्चा आर एच पॉजिटिव है देन क्या होगा कि इस आर एच पॉजिटिव बच्चे के साथ जब मदर की फर्स्ट प्रेगनेंसी है, ठीक है, तो मदर की फर्स्ट प्रेगनेंसी में क्या होगा, everything is going to be okay, ठीक है, यानी कि सब कुछ सही चल रहा है, mother is okay, baby is okay, everything is okay. लेकिन होता क्या है कि यहाँ पर जब डिलीवरी के टाइम पे, at the time of delivery जब प्लेसेंटा रप्चर होता है तो यहाँ पर आर एच पॉजिटिव ब्लड का कुछ पार्ट मदर के ब्लड से मिक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर इस आर एच पॉजिटिव यानी कि जो आरबीसीज होंगी जिनकी सरफेस पे आर एच एंटीजन होगा वो यहाँ पर आर एच एंटीबॉडीज बनाने लग जाएंगी। ये क्या है, आर एच एंटीबॉडीज है, है ना, आर एच एंटीबॉडीज बना देंगी। अब मदर तो नेगेटिव है, मदर को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। चलिए, it's a first pregnancy. Now come to the second pregnancy. जो है लेडी सेकंड प्रेगनेंसी डील करती है, तो फिर यहाँ पर क्या होगा, देखिए अब यहाँ पर मदर तो आर एच नेगेटिव है, यानी मदर की आरबीसी की सरफेस पे आर एच एंटीजन नहीं है। अब यहाँ पर क्या होता है, सपोज that कि जो नेक्स्ट बच्चा है, नेक्स्ट फीटस है, that is again R H positive. Maybe ऐसा केस हो गया है कि आर एच पॉजिटिव बच्चा है, ठीक है। अब क्या होगा कि यहां पर, यहां पर ये जो प्लेसेंटल बैरियर है, प्लेसेंटल बैरियर, तो यहां पर क्या होता है, ये जो आर एच एंटीबॉडीज हैं, इसको मैं ग्रीन कलर से बनाती हूँ, है ना, इनको मैं ग्रीन कलर से बनाती हूँ तो अच्छे से रहेगा, है ना। ये जो आर एच एंटीबॉडीज जो बने थे, है ना, आर एच एंटीबॉडीज जो बने थे, ये क्या करेंगे, they will cross the placental barrier. वो क्या होंगे, वो ये प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस कर जाएंगे और ये कहाँ चले जाएंगे, बच्चे तक चले जाएंगे, ठीक है। और बच्चे के आरबीसीज के जो एंटीजन है उनसे रिएक्ट करने लग जाएंगे। समझ में आ रहा है आपके? हुआ क्या है कि फर्स्ट प्रेगनेंसी में मदर आर एच नेगेटिव है, बच्चा आर एच पॉजिटिव है। अब आर एच पॉजिटिव का जब बेबी डिलीवर के टाइम पे जब प्लेसेंटल रप्चरिंग होती है तो यहाँ पर कुछ R H positive blood mother के ब्लड से मिक्स हो जाता है, ठीक है। उससे क्या होगा कि यहाँ पर जो एंटीबॉडी, ये जो एंटीजन है, ये एंटीबॉडीज जनरेट करने लगते हैं, ठीक है। मदर को कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मदर आर एच नेगेटिव है। नाउ हुआ क्या है कि जब सेकंड प्रेगनेंसी होती है, ठीक है, तो फर्स्ट प्रेगनेंसी ओके हो गई, बच्चा भी बाहर आ गया है, ओके, ठीक है। लेकिन जब सेकंड प्रेगनेंसी और बच्चा सपोज एट आर एच पॉजिटिव है, देन यहाँ पर ये जो एंटीबॉडीज हैं ये जो उस मदर के ब्लड में बन गई थी फर्स्ट प्रेगनेंसी में, तो ये जो एंटीबॉडीज हैं they will cross the placental barrier और यहाँ पर आर एच एंटीजन से दे विल रिएक्ट एंड और उसकी वजह से क्या होगा, the either the baby collapse, या तो बच्चा मर जाएगा, है ना, या बच्चा सीवियर एनीमिक पेशेंट होगा, एनीमिक पेशेंट होगा, है ना, कहीं ना कहीं उसको जो है बहुत, क्योंकि उसकी बॉडी जो है आरबीसीज को जो है, उसकी आरबीसीज जो होंगी वो आ, क्या करेंगी कि खत्म होने लग जाएंगी। क्यों? क्योंकि कोलैप्स होने लग जाएंगी। अच्छा, अब इस डिजीज का नाम एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस क्यों है? क्योंकि जब फिटालिस मतलब फीटस का है, ठीक है, बच्चे का है, लेकिन यहाँ पर जब ये एंटीबॉडीज यहाँ आने लगते हैं तो बच्चे का ब्लड आरबीसीज और अमाउंट में बनाने लगता है। क्यों? उसको लगता है कि आरबीसीज खत्म हो रही है तो आरबीसीज को और बनाने लगता है, और आरबीसीज मैच्योर ना होके जल्दी जल्दी बनने लगती हैं और जल्दी जल्दी बच्चे के ब्लड में रिलीज होने लगती हैं। तो जो इमेच्योर आरबीसीज हैं उन्हें हम बोलते हैं इरिथ्रोब्लास्ट, ठीक है, इमेच्योर आरबीसीज को ही इरिथ्रोब्लास्ट बोला जाता है, ठीक है। तो क्या होता है, और वो जो इमेच्योर आरबीसीज हैं वो ही क्लम्प्स बनते जाते हैं, बनते जाते हैं, ठीक है। बन क्यों रही हैं? ताकि बच्चे का जो ब्लड है वो ये चाह रहा है कि बच्चे का ब्लड कम होता जा रहा है तो फटाफट मैं आरबीसीज जनरेट करूं क्योंकि बच्चे को बचाना है, लेकिन वहां पर रिएक्शन जो है वो और फास्ट हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चे का जो, जो आरबीसी है, जो कि इमेच्योर आरबीसी है, it is known as erythroblast, ठीक है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं एरिथ्रोब्लास्टोसिस, और बच्चे का है तो <coughs> फिटलिसिस, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पर जो अब क्या होगा कि जो बच्चा होगा उसकी आरबीसीज कोलैप्स होने लग जाएंगी, और ठीक है, और उस वजह से बच्चा जो होगा सीवियर एनेमिक पेशेंट होगा, ठीक। तो ये यहाँ पर देखिए हुआ क्या है, सेल ने सेल को डैमेज कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ जो एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिसिस है, फिटालिस है, फिटालिसिस नहीं, फिटालिस जो है वो एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है साइटोटॉक्सिक रिएक्शन का, ठीक है, या टाइप टू रिएक्शन का। यहाँ पर हम अपना टाइप टू रिएक्शन कंप्लीट करते हैं। आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है you can ask me in the comment section, otherwise safe रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you.